फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के मार्केट अपडेट सेशन में आपका स्वागत है। शुरुआती कारोबार में सेंसेक्स 44.84 Points यानी 0.11 परसेंट ऊपर 39,089.11 के लेवल पर खुला था और Nifty 0.09 परसेंट यानी 10.25 Points की बढ़त के साथ 11,532.05 के लेवल पर खुला था। आज हफ्ते के तीसरे कारोबारी दिन बाजार की धारणा मजबूत हुई और ये बढ़त पर बंद हुआ। सेंसेक्स 0.66 परसेंट की बढ़त के साथ 258.5 Points ऊपर 39,032.85 के लेवल पर बंद हुआ। वहीं Nifty 0.72 परसेंट की बढ़त के साथ 11,604.55 के लेवल पर बंद हुआ। दिग्गज शेयरों की बात करें तो आज Dr Reddy, M&M, Hindalco, Bajaj auto और ब्रिटानिया के शेयर्स हरे निशान पर बंद हुए। वहीं IndusInd bank, NTPC, Cipla, Axis bank और इंफ्राटेल के शेयर्स लाल निशान पर बंद हुए। सेक्टोरल इंडेक्स पर नजर डालें तो आज मीडिया और पीएसयू बैंक के अलावा सभी सेक्टर्स हरे निशान पर बंद हुए। इनमें IT, finance service, bank, pharma, private bank, auto, realty, FMCG और मेटल शामिल हैं। बिजनेस से जुड़ी कुछ और खबरों में मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज ने इतिहास रच दिया है। रिलायंस का मार्केट कैप 16 लाख करोड़ रुपीस के आंकड़े के पार चला गया है। रिलायंस के शेयर्स में पिछले छह महीने से कम टाइम में 173 परसेंट से ज्यादा तेजी आ चुकी है। Top gainers and losers, Nifty में टॉप गेनर्स की बात करें तो एमएनएम में 4.24 परसेंट, Dr Reddy में 4.18 परसेंट और हिंडाल्को में 3.99 परसेंट की बढ़त रही। अगर बात करें Nifty में टॉप लूजर्स की तो इसमें इंडसइंड बैंक में 1.86 परसेंट, एनटीपीसी में 1.59 परसेंट और भारती इंफ्राटेल में 1.16 परसेंट की गिरावट रही। अगर बात करें सेंसेक्स में टॉप गेनर्स की तो एमएनएम में 4.24 परसेंट, Bajaj Auto में 3.44 परसेंट और Sun Pharma में 2.5 परसेंट की बढ़त रही। सेंसेक्स टॉप लूजर्स में इंडसइंड बैंक में 1.8 परसेंट, एनटीपीसी में 1.43 परसेंट और एसबीआई में 0.95 परसेंट की गिरावट रही। यहाँ पर हमारा मार्केट अपडेट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए thank you.